नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग GENERAL SCIENCE BIOLOGY के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहे थे RRB NTPC और GROUP-D EXAMINATION के लिए। और देखिए अभी तक जितने भी लेक्चर्स हमने प्रीवियस ईयर का करा दिया है आपका, तो इसका जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो आप लोग वहाँ से जाकर प्रीवियस सारे वीडियो को आप लोग देख सकते हो। और देखिए इसके साथ में आपके जितने भी पीडीएफ है GENERAL SCIENCE का, जैसे कि BIOLOGY हो गया, CHEMISTRY हो गया और PHYSICS है, तो इन सभी का जो है हमने पूरा कंप्लीट पीडीएफ नोट्स तैयार कर दिया है। इसमें आपको पूरे कंप्लीट जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो सारा चीज़ आपको मिल जाएगा और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको मिल जाएगा टॉपिक वाइज। तो आप लोग जो है इससे अपना प्रिपरेशन कर सकते हो और लिंक इसका आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग वहाँ जाकर पीडीएफ को बाई कर सकते हो। और इसके साथ में देखिए हमने जो है एक कोर्स भी लॉन्च किया हुआ है GENERAL SCIENCE का, जिसमें कि आपको PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY इन सभी को जो है आपको इन डेप्थ में यहाँ पे जो है लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे। और साथ में देखिए पीडीएफ भी आपको जो है मिल जाएगा, आपको अलग से पीडीएफ लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप लोग कोर्स में एनरोल होते हो तो। तो इसके लिए जो है आप लोग हमारा ऐप डाउनलोड करना, SIRJEE CLASSES के नाम से है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। और साथ में आप लोग जो है गूगल प्ले स्टोर में भी जाके सर्च कर सकते हो SIRJEE CLASS, तो आप लोग को जो है वहाँ से भी मिल जाएगा। और कोर्स हमने देखिए केवल ओनली वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ही रखा हुआ है, तो हमने फीस काफ़ी कम रखा हुआ है। तो जो लोग भी कंप्रिहेंसिव वे में तैयारी करना चाहते हैं GENERAL SCIENCE का, तो आप लोग जो इसमें एनरोल हो सकते हो। और ये जो है आपके एग्जाम के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। इसमें हमने जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उन सबको जो है अच्छे से कवर किया हुआ है विद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ में। तो आप लोग जो है इसमें एनरोल हो सकते हो, जो लोग भी इंटरेस्टेड है इसके अंदर में। तो देखिए आप लोग जैसे ही ऐप को डाउनलोड करोगे तो आप लोग को जो है रजिस्टर कर लेना और इसके बाद फिर स्टोर सेक्शन में जाना और यहाँ पे जो आपको कोर्स सेलेक्ट कर लेनी है GENERAL SCIENCE वाला। और जैसे ही आप लोग बाई कर लोगे तो आपको देखिए कंटेंट सेक्शन में जाना है, यहाँ पे आपको जो सारे फोल्डर दिख जाएंगे आपको लेक्चर्स का और पीडीएफ फाइल्स का भी। तो आपको लिंक इसका मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आते हैं हम लोग अपने क्वेश्चंस पे। तो यहाँ देखिए क्वेश्चन है आपका कि from which chamber of the heart does the pulmonary artery carry blood to the lungs, यानी कि कौन सा हार्ट का वो चैम्बर है जहाँ से जो पल्मोनरी आर्टरी जो है तो ये ब्लड को कैरी करते हैं और लंग्स में ये ले जाते हैं। तो देखिए इसके पीछे जो कॉन्सेप्ट है आपका, जैसे जो सर्कुलेटरी सिस्टम है हमारा, आपको ये समझना होगा यहाँ पे। तो हम लोग जो है यहाँ पे देखिए एक ब्रीफ ओवरव्यू इसका ले लेते हैं हम लोग। तो देखिए जैसे हार्ट के बारे में हमने आपको पहले भी जो है बताया हुआ है इसके क्लास में, और पिछले क्लास में आपको ब्लड के बारे में जो है उससे रिलेटेड क्वेश्चन हमने किया था। तो हार्ट हमारा क्या एक पंपिंग ऑर्गन है हमारे ह्यूमन बॉडी का, जो कि ये पूरे बॉडी में जो है ब्लड को ये पंप करता है। अब हार्ट में देखिए इनवॉलेंट्री मसल्स होते हैं इसके अंदर में, और इसके अंदर में देखिए जो इनवॉलेंट्री मसल जो होते हैं ना, तो इसी के चलते जो है आपका वो जो पंपिंग आपका होते ही रहता है। अब यहाँ देखिए हार्ट की बात करते हैं तो इसमें चार चैम्बर होते हैं। चार चैम्बर में कब जैसे राइट साइड में दो होते हैं आपके और लेफ्ट साइड में दो होते हैं। उसमें आपका जैसे कि एट्रियम और वेंट्रिकल, तो राइट में भी आपका होगा एट्रियम वेंट्रिकल, उसी तरीके से लेफ्ट में भी आपका होगा एट्रियम और वेंट्रिकल। तो इसमें देखिए जो राइट साइड का जो आपका रहता है, जो चैम्बर जो होते हैं, तो इनका काम होता है डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करना, रिसीव करना हो गया इनका। तो अब देखिए बॉडी में सेंस क्या है कि जो है वहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएंगे तो उनको ये रिसीव करेगा जो राइट साइड के होते हैं। और जो लेफ्ट साइड के जो है आपका, तो ये देखिए ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ये कैरी करते हैं, मतलब कि जो ब्लड प्योरीफाई हो चुका उनको ये कैरी करते हैं ये। तो ये तो आपका एक बेसिक सा हो गया। अब यहाँ पे देखिए किस तरीके से सर्कुलेशन होता है हमारे बॉडी के अंदर में। अब जैसे देखिए ऑक्सीजन हमें लंग्स से मिलती है, और जैसे लंग्स में ही ऑक्सीजन हमें मिलती है आपका वहाँ पर, तो और वहाँ पे जो है आपका फिर सर्कुलेट होता है पूरे बॉडी के अंदर में। तो यहाँ पे मेनली जो इम्पोर्टेंट आपका रहता है, जैसे बॉडी से आपका क्या होता है ना कि जो ब्लड होता है तो वो जो है आपका हार्ट के आएगा सबसे पहले राइट एट्रियम में। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे वीन्स लगे हुए रहते हैं आपके, तो वीन्स जो होते हैं तो यही जो है कैरी करते हैं ब्लड को, मतलब जो डीऑक्सीजनेटेड जो ब्लड रहेंगे तो वो कैरी करेगा और हार्ट में आएगा। तो सबसे पहले कहाँ पे एंटर होगा, तो आपका राइट एट्रियम में आएगा। इसके बाद देखिए फिर जो ब्लड है आपका तो राइट एट्रियम से फिर राइट वेंट्रिकल में जाता है यहाँ पर। अब इसके बाद देखिए जो राइट वेंट्रिकल में जैसे ही यहाँ पर आया, अब इसके बाद जो है ब्लड आपका लंग्स में जाता है। तो लंग्स में यहाँ पे कैरी कौन करता है राइट वेंट्रिकल से, तो वह आपका पल्मोनरी आर्टरी। तो पल्मोनरी आर्टरी का काम होता है ये कि ये जो है आपका कैरी करेगा जो कि डीऑक्सीजनेटेड जो ब्लड है जो कि अभी प्यूरिफाई नहीं हुआ है, तो उनको जो है लंग्स में ले जाएगा। तो कौन ले जाता है यहाँ पे, पल्मोनरी आर्टरी ले जाता है। अब इसके पहले देखिए जो आर्टरी है आपका, इसका काम होता है कैरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ही सिर्फ ये कैरी करेगा। लेकिन यहाँ पे जो पल्मोनरी आर्टरी, ये एक्सेप्शन है आपका, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ये कैरी करता है। तो बेसिकली यही चीज़ जो है आपको याद रखना है यहाँ पर, और यही क्वेश्चन में जैसे पूछा गया था। तो अब देखिए क्या होता है कि लंग्स में जैसे ऑक्सीजन मतलब ब्लड जो है आपका कैरी हो चुका है, जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, यहाँ पे ब्लड का जो मतलब ब्लड जो है अब उसमें ऑक्सीजनेटेड जो डीऑक्सीजनेटेड जो ब्लड है वो आपका क्या होगा, अब एक्सचेंज होगा ऑक्सीजन के साथ में, अब ये जो है प्यूरिफाई हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है आपका, तो वो जो है पल्मोनरी वेन्स के द्वारा ये फिर लेफ्ट एट्रियम के अंदर में इंटर करता है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है कि जैसे जो एट्रियम है, यहाँ पे जैसे आपने देखा था आपका आर्टरी का, उसी तरीके से यहाँ पर आपका वीन्स है, मतलब वीन्स होते हैं तो इनका काम होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करना, लेकिन ये जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है। तो ये एक एक्सेप्शन वाला केस है जो कि आपको यही याद रखना है। फिर इसके बाद जो है लेफ्ट एट्रियम में एंटर करेगा, लेफ्ट एट्रियम से फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा, और फिर उसके बाद देखिए ओर्टा के थ्रू पूरे बॉडी में जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है आपका वो सर्कुलेट हो जाता है। तो इस तरीके से चलता है हमारा सर्कुलेटरी प्रोसेस। तो I hope कि ये चीज़ जो है आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा।
और देखिए ओटा जो है तो ये लार्जेस्ट आर्टरी होता है हमारे बॉडी का, जो कि ये पूरे बॉडी को जैसे कि ये आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड देता है ये। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट आपका सिंपल है, आपको बस इसमें से यही पॉइंट याद रखना है। तो यहाँ देखिए क्वेश्चन आपका ये जैसे पूछा गया था कि कौन सा चैम्बर ऑफ हार्ट हो जाए जहाँ पे पल्मोनरी आर्टरी कैरी करता है ब्लड लंग्स में वो ले जाता है। तो ये है आपका राइट वेंट्रिकल्स में, जैसे कि हमने आपको यहाँ पे बताया भी था डायग्राम के थ्रू, आप यहाँ भी देख भी सकते हो कि ये देखिए जैसे कि आपका ये जो राइट वेंट्रिकल्स है आपका, तो यहाँ से जो है फिर वो लंग्स में जाता है आपका, जो कि आपका ये ले जाता है पल्मोनरी आर्टरी। फिर इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका है कि artery carries blood that is filled with, तो आर्टरी जो है तो ये कौन सा टाइप का ब्लड को कैरी करते हैं जो कि फिल्ड होता है आपका ऑक्सीजनेटेड से या फिर कार्बन डाइऑक्साइड से, टॉक्सिन से या फिर लिपिड से। तो हमने आपको बताया था देखिए जो आर्टरी होता है इसका काम होता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करना, यानी कि oxygen blood filled with oxygen, उसको ये कैरी करता है आर्टरी। तो ये देखिए क्या होगा, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। लेकिन एक एक्सेप्शन था इसके अंदर में कि जो कि आपका है पल्मोनरी आर्टरी, तो ये जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है। तो ये एक एक्सेप्शन आपका है जो कि आपको यही याद रखना है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका यहाँ पर दिया हुआ है कि to which part of the body does the blood from the pulmonary artery go, यानी कि कौन सा बॉडी का वो पार्ट्स है जहाँ से ब्लड जो है आपका पल्मोनरी आर्टरी से वो जाता है। तो देखिए जो पल्मोनरी आर्टरी से जो ब्लड है तो वो कहाँ पे आता है, तो वो लंग्स में आपका आएगा। तो यही सेम क्वेश्चन आपका प्रीवियस क्वेश्चन जो था उसी को इसने दूसरे तरीके से घुमा के पूछा हुआ है। तो ये लंग्स में जाता है आपका, और कहाँ से आता है, ये कैरी करता है जो पल्मोनरी आर्टरी होती है राइट वेंट्रिकल से, जो आपको अभी हमने बताया हुआ है। तो इसका देखिए यहाँ पे जो आंसर आपका सी हो जाएगा यहाँ पर, जो कि इसने पूछा था कि वो कहाँ पे ले जाता है, तो वो है आपका पल्मोनरी आर्टरी, ये जो है आपका राइट वेंट्रिकल से लंग्स में ले जाता है। फिर अगला देखिए क्वेश्चन है कि which one reveals more appropriately functioning of a heart, तो इनमें से कौन सा जो है रिवील करता है कि जो हार्ट का प्रॉपर फंक्शनिंग होता है वो। तो इसमें देखिए दिया हुआ इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इकोकार्डियोग्राम, स्टेथोस्कोप या फिर लिपिड प्रोफाइल। तो इसका देखिए आपका हो जाएगा इकोकार्डियोग्राम। तो इकोकार्डियोग्राम जो है तो ये जो है हार्ट का फंक्शंस के बारे में बताता है, तो एक इंस्ट्रूमेंट है बेसिकली आपका, तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है कि how many chambers are present in the heart of a fish, यानी कि फिश का जो हार्ट रहता है तो उसमें कितने चैम्बर ऑफ हार्ट प्रेजेंट रहते हैं। तो इसका देखिए जो है टू आपका आंसर हो जाएगा। तो number of chamber of heart जो होते हैं ना, तो ये आपको याद रखना, ये भी देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है। तो यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ चैम्बर जो हार्ट के अंदर बनते हैं, इसका कहने का मतलब क्या होता है कि देखिए जो डिफरेंट जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं तो उनमें जो है डिफरेंट वर्टिब्रेट क्लास होते हैं उनके अंदर में। अब यहाँ पे नंबर ऑफ जो डिफरेंट जो डिपेंड करते हैं, तो ये आपका जैसे वर्टिब्रेट्स के ऊपर में रहती है, यानी कि कुछ जैसे एलिगेटर्स होते हैं या फिर कोई बर्ड्स होते हैं, तो उनका जो वर्टिब्रेट क्लास जो अलग अलग रहता है तो उसके बेसिस पे ये जो है हार्ट्स डिफरेंट मतलब होता है चैम्बर उनके अंदर में। तो यहाँ पे देखिए बेसिकली जो चैम्बर जो होता है तो इनका काम ये होता है कि ये डिटरमाइन करते हैं कि कितना, जैसे हार्ट जो है तो वो flow of oxygen rich blood को और साथ में जो ऑक्सीजन पुअर ब्लड है तो उसको कितना ईजिली जो है वो सेपरेट कर देता है। क्योंकि देखिए बॉडी में हमें जो है ऑक्सीजन रिच ब्लड की ज़रूरत होती है। अगर उसके अंदर में आपका मान लीजिए ऑक्सीजन पुअर ब्लड अगर आ जाए, मतलब कि उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड आ जाए तो उससे जो है प्रॉब्लम होगी। तो इसी के चलते चैम्बर जो है बटे हुए रहते हैं ताकि वो जो है अपना सेपरेट फंक्शंस करे। कोई जो है कैरी करेगा ऑक्सीजनेटेड ब्लड को, कोई जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है। तो ये सब फंक्शंस होते हैं चैम्बर्स के। तो इसीलिए ह्यूमंस में आपने देखा होगा कि चार चैम्बर हार्ट होते हैं, लेकिन अगर और भी ऑर्गेनिजम्स की बात करते हैं तो सब में जो है उनका अलग अलग नंबर होता है चैम्बर की बात करें तो। तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल में आपका दिया हुआ है, जैसे हम फिश की बात करते हैं तो इसमें जो है दो चैम्बर हार्ट होते हैं, एक एट्रियम और एक वेंट्रिकल। और वहीं पे जो एम्फीबियंस और जो रेप्टाइल जो होते हैं तो इनमें देखिए थ्री चैम्बर हार्ट होते हैं, दो एट्रिया होता है और एक वेंट्रिकल्स होता है। और वहीं पे बर्ड और मैमल्स की बात करते हैं तो इनमें देखिए फोर चैम्बर हार्ट होते हैं, दो एट्रिया और दो वेंट्रिकल्स। तो ये तो आपका एक ओवरव्यू हो गया। यहाँ पे लिस्ट आपका दिया हुआ है पूरे जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं, मतलब जो इंपॉर्टेंट है जो कि पूछ सकता है क्वेश्चन आपका, हमने यहाँ पे बनाया हुआ तो आप लोग इसको याद कर लेना। जैसे ह्यूमंस की बात करते हैं तो इसमें जो है फोर चैम्बर हार्ट होता है, कौन कौन से होते हैं हमने आपको बताया ही है। फिर अगला देखिए फ्रॉग की बात करते हैं तो इनमें थ्री चैम्बर हार्ट होता है। फिश की बात करते हैं तो इनमें टू चैम्बर हार्ट होता है। बैट में देखिए फोर चैम्बर हार्ट होता है। स्नेक में जो है थ्री चैम्बर हार्ट होते हैं। कंगारू की बात करें तो इसमें देखिए फोर चैम्बर हार्ट होता है आपका। और बर्ड्स में जो है इनमें भी फोर चैम्बर हार्ट होते हैं। और एलिगेटर यानी कि जो घड़ियाल है तो इसमें देखिए घड़ियाल में जो है आपका, यहाँ पे हम लोग इसको कर लेते हैं। घड़ियाल में देखिए इनमें जो आपका रहता है तो इनमें देखिए घड़ियाल के अंदर में जो है आपका दो, इसमें जो है आपका फोर चैम्बर हार्ट होते हैं, यह भी आप लोग याद कर लेना। इसके बाद देखिए कॉकरोच की बात करते हैं तो इसमें देखिए सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ हार्ट चैम्बर होते हैं जो कि आपका है थर्टीन है। और वहीं शार्क में जो है इसमें दो चैम्बर हार्ट होते हैं ये। तो यहाँ पे यही क्वेश्चन आपका था कि फीस में कितने होते हैं number of chamber of heart, तो वह है आपका टू इसका हो जाएगा। फिर अगला देखिए क्वेश्चन है कि number of chamber found in the heart of a whale is, यानी वेल जो है उसमें कितने चैम्बर ऑफ हार्ट होते हैं। तो देखिए वेल जो है ये भी आपका क्या है, ये भी एक मैमल के कैटेगरी के अंदर में आता है आपका। तो इसमें कितने होंगे तो वो है आपका दैट इज़ फोर हो जाएगा, इसका ऑप्शन फोर सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और देखिए इसी तरीके से जो है हमारा ये क्लास चलता ही रहेगा प्रीवियस ईयर पेपर का। तो जब तक एग्जामिनेशन नहीं होता आपका ये पूरा क्लास हम लोग कंटिन्यू रखेंगे और डेप्थ में जो है यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन को कवर करते चलेंगे जितने भी आपके पूछे गए हुए थे। और जो लोग अभी तक पीडीएफ को बाय नहीं किया तो आप लोग कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।